So hello everyone, uh, welcome to abhimanu IAS, number one platform for your CSAT preparation, for your UPSC preparation. तो स्टूडेंट्स, जैसे कि आपने देखा बहुत सारे क्वेश्चन हमारे नोट्स में से थे, आगे भी ऐसा ही होगा because हम बेसिक्स टू एडवांस पढ़ाना पसंद करते हैं, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे मैं आपको यहाँ करा रहा हूँ थ्योरी के लिए आप हमारे साथ बैच में जुड़ सकते हैं। कौन से बैच में? देखिए, ये हमने अर्ली सीसेट बैच शुरू की है, अभी हुआ नहीं, होना है, ठीक है, जिसके अंदर Quantitative Aptitude शुरू करेंगे, लॉजिकल reasoning करेंगे और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन करेंगे। फ्रेश बैच कमिंग सून, बहुत जल्दी ही आपके पास फ्रेश बैच आ रहा है, ठीक है। इसमें क्या होगा, एडवांस मॉडरेटेड मेथड से हम स्टार्ट करने वाले हैं। For more information you can call us at nine five one triple seven one six five one. Clear है? तो इस नंबर पे आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, इस नंबर पे आप हमें स्टूडेंट व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ठीक है। चंडीगढ़ एंड मोहाली हमारे एड्रेस है, चंडीगढ़ का एड्रेस हमारा plot number seven ground floor, Punjab Kesari building, sector twenty five Chandigarh. And Mohali centre की बात करें तो plot number C one twenty six, building number two, fourth floor, phase eight, industrial area, Mohali. Clear? So आप स्टार्ट कर सकते हैं हमारे साथ, क्योंकि बहुत अच्छे सौ एक सौ बीस मार्क्स तक बच्चों के हमारे पास यहाँ बन रहे हैं। क्लियर? तो please do like share subscribe. चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। और ये हमारे पास एक Whatsapp Group का लिंक है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज़ इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। चलिए, ये मैंने आपको बताया था, ये, ये हर लेक्चर में क्यों दिखा रहा हूँ मैं, because ये करना बहुत ज़रूरी है, इसके बिना एक परफेक्शन वाली बात नहीं आएगी, याद रखिए, क्योंकि इसका यूज़ हम क्वेश्चंस में कर रहे हैं। <coughs> चलिए, in Viru Bhai private limited company sixty percent of employee are man and forty eight percent employee are engineer and sixty six point six, इसकी वैल्यू कितनी होती है? सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स की वैल्यू कितनी होती है? याद रहनी चाहिए वैल्यू, दिखाऊं जरा, यहाँ पे चार्ट में होनी चाहिए मेरे पास सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, देखो टू बाई थ्री, ये डायरेक्ट इसको यूज करेंगे हम, ठीक है। Of these are man, the percentage of women who are not engineer. करिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर प्लीज। देखो, सबसे पहले मेरे पास सौ परसेंट होगा, ठीक है, sixty percent employee are man, यहाँ पे अगर मैं मैन की बात करूं कितने, साठ परसेंट है, ठीक है। अच्छा, तो वुमेन कितनी होगी मेरे पास? वुमेन मेरे पास फोर्टी परसेंट होगी, फोर्टी परसेंट होगी। उसने क्या कहा, टोटल का फोर्टी एट परसेंट इंजीनियर है, यानी इसका फोर्टी एट परसेंट क्या मेरे पास इंजीनियर है, यानी 48% मेरे पास क्या है, इंजीनियर 100 में से, ठीक है। And 66% of these are man. किसका? जो 48% इंजीनियर है इसका 66.3%, यानी कितना इसका? 2/3। तो इसका 2/3 कितना हुआ? 32 हुआ। 32 जो मैन है वो क्या इंजीनियर है, ठीक है। तो बचाओ 1/3 कितना हो गया, मतलब 16 हो गया, ठीक है। ये क्या हुआ, वुमेन इंजीनियर 16% ले लो इसको, क्लियर। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, the percentage women who are not engineer, मुझे बताना जो percentage of women are who are not engineer. देखो अगर इसको डिफ्रेंशिएट बेसिकली यहाँ भी करना भी चाहूँ तो अगर मैं मैन की बात करूँ, इंजीनियर कितने हैं मेरे पास 32, और नॉन इंजीनियर कितने हुए मेरे पास 28, क्लियर। अच्छा यहाँ पे अगर मैं वुमेन की बात करना चाहूँ, यहाँ पे अगर वुमेन की बात करना चाहूँ, इंजीनियर कितनी है मेरे पास 16 women are engineer out of 40, and non engineer कितनी है मेरे पास 24 आउट ऑफ 40, क्लियर। इसका मतलब 24 आउट ऑफ कितना 40 गुना ऑफ 100%, 6 गुना 10 कितना हुआ 60%। Option number B is the correct answer, clear. तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है मेरे पास। तो please do like share subscribe the channel as well as the video. जल्दी स्टूडेंट नोट कर लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्लियर। तो ये अच्छा क्वेश्चन था, काफी काफी इफेक्टिव क्वेश्चन भी था ये, क्योंकि कैलकुलेशन वाइज मैं चाहता हूँ कि आप लोग और स्ट्रॉन्ग हो डे बाय डे हमारे साथ, ठीक है। तो कैलकुलेशन आपको चाहिए अच्छी खासी। चलिए next question is, at an examination in which maximum marks are 500, P got 10% less than Q, Q got 25% more than R, R got 20% less than S. If P got 360 marks, <coughs> what percentage of marks was obtained by S? कि S ने कितने परसेंट मार्क्स ऑब्टेन्ड किए बताना। चलो P की बात करें, देखो P और Q दिया शुरू में, P got 10% less than Q, 10% की वैल्यू कितनी है मेरे पास, एक बटा दस है, एक बटा दस है। P got 10% less than Q, P अगर ये 10 है तो ये 9 होगा डेफिनेटली, ठीक है। अच्छा Q got 25% more than R, 25% का मतलब क्या हो गया, एक बटे चार। क्यू और आर की अगर मैं बात करूं, Q got 25% more than R, तो अगर ये 4 है तो ये 5 होगा, ठीक है। आपको फ्रैक्शंस बनानी आनी चाहिए बेसिकली इस तरह क्वेश्चन के लिए। You must know each and every fraction value, तब करके आप कह सकते हैं कि आप बना सकते हैं, अदरवाइज बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्या दिया मेरे पास, अच्छा R got 20% less than S, R got 20% less than S, 20% का मतलब क्या हुआ, एक बटे पाँच की से बीस परसेंट कम पाँच चार चार। ये बेसिकली स्ट्रक्चर मेरे पास जो मेरे को मिला है वो मेरे को करना है। क्लियर? जल्दी से इसको नोट कीजिए और आगे चलेंगे। ठीक है, देखो अब जो जो खाली प्लेसेस है वहाँ पे सात वाला नंबर लिखते रहो, दस दस, चार, पाँच, चार चार। देखो नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस गुना चार एक सौ अस्सी, इसे मतलब में मिल गया। दस पंजे पचास, पचास गुना चार दो सौ, ये भी मिल गया। दस चौके चालीस, चालीस गुना चार एक सौ साठ, और दस चौके चालीस, चालीस गुना पाँच कितना वो दो सौ। तो ये मेरे को सारा का सारा डाटा मिल चुका है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, समझिए। P got three sixty marks, P के पास कितने मार्क्स आए अगर मैं पी की बात करूँ 360 मार्क्स, सॉरी कितने गुना, क्या आप कहोगे टू टाइम्स, इजंट इट? आप कहना चाहोगे दो गुना, यस। तो एस मेरे पास क्या है, तो एस भी क्या होगा, दो गुना नहीं, एस के कितने होंगे, 400 मार्क्स होंगे। अगर एस के 400 मार्क्स है तो मुझे अब क्वेश्चन में क्या बताना है, मुझे बताना है परसेंटेज कितनी होगी। तो परसेंटेज how much, total, total कितने मेरे पास, टोटल मार्क्स 500, तो कितना हो गया marks obtained upon total marks into hundred percent. मुझे बेसिकली ये फाइंड आउट करना है। तो मार्क्स ऑब्टेन्ड कितने हुए 400, टोटल मार्क्स कितने हुए 500 गुना ऑफ सौ परसेंट, कितना आंसर है आपके पास 80% ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही उत्तर है। एक बात देखो ध्यान रखो, जब भी आप सी सेट की तैयारी करो ना, दो चीज़ों पे हमेशा फोकस करना है। नंबर एक कॉन्सेप्ट, नंबर दो क्वांट करते हो कैलकुलेशन। ठीक है, बच्चे जल्दी में कैलकुलेशन मिस्टेक बहुत करते हैं, मैंने देखा है बच्चों को करते हुए। कई बच्चे कहते हैं सर हाँ मेरा क्वेश्चन ठीक है, बट सिर्फ क्वेश्चन गलत का होता है उनका इस कैलकुलेशन मिस्टेक की वजह से। तो कैलकुलेशन मिस्टेक आपने बिल्कुल नहीं करनी है, आपने कैलकुलेशन मिस्टेक बिल्कुल नहीं करनी है। आपने क्या करना है, एक पॉजिटिव इंटेंट के साथ कैलकुलेशन, और ज़्यादा ट्रिक्स का यूज़ भी नहीं करना। मैं भी बात करूँ, ज़्यादा ट्रिक्स का यूज़ मत करना। आप अपने बेसिक्स पे चलिए, अपनी कैलकुलेशन को स्ट्रॉन्ग करो, अपनी कैलकुलेशन को स्ट्रॉन्ग करो। कैसे कैसे स्ट्रॉन्ग करेंगे भाई? प्रैक्टिस। हर बार मैं एक ही बात कहता हूँ, किसी भी चीज़ में परफेक्शन, परफेक्शन आपने व्हीकल चलाना हो, ठीक है, और कुछ भी करना हो, तो उसकी आप मास्टरी कैसे कर सकते हैं स्टूडेंट? सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस है। प्रैक्टिस खूब करेंगे, पूरे साल टिल एग्जाम प्रैक्टिस करेंगे जैसे पिछली बार की थी, बट आपको लगातार हमारे साथ जुड़ के रहना पड़ेगा, लगातार हमारे साथ रहना पड़ेगा आपको। क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन।
In measuring the side of rectangle, देखो अब होता क्या है, जब आप परसेंटेज के क्वेश्चन करते हैं ना, परसेंटेज की लिमिट नहीं है। देखो परसेंटेज में हमने एक्सपेंडिचर वाले क्वेश्चन भी देख लिए, परसेंटेज में हमने नॉर्मल क्वेश्चन भी देख लिए, हमने एग्जाम वाले क्वेश्चन भी देख लिए, हमने कंपेयर, हमने सैलरी के कंपैरिजन वाले क्वेश्चन भी देख लिए, सैलरी वाले क्वेश्चन भी देख लिए, तीन चार पाँच छह टाइप कवर हो चुकी है। अब ये मेरे पास क्या है, मेंसुरेशन, मेंसुरेशन बेस क्वेश्चन, यानी आपके टू डी बेस क्वेश्चन है, एरिया क्वेश्चन, वॉल्यूम क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार बन जाते हैं, ठीक है। आया हुआ एक दो बार, अभी जब एक दो दिन में स्टाफ, एक दो, एक दो दिन में मंडे या ट्यूसडे को हम सेशन लेके आएँगे तो उसमें मैं प्रीवियस ईयर बताऊँगा सारा आपको, clear. In measuring the side of rectangle one side is taken twenty percent in excess. देखो सबसे पहली बात आपको ये पता होना चाहिए कि मेरे पास एक रेक्टेंगल होता है, ठीक है, एक उसकी लेंथ होती है, एक उसकी ब्रेड्थ होती है। तो इसका एरिया क्या होता है मेरे पास, एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है, नहीं होता, ये बताओ। बिल्कुल एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है। अब दूसरी चीज क्या है मेरे पास, in measuring the side of rectangle one side is taken twenty percent in excess. अब ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या हुआ मेरे पास, ट्वेंटी परसेंट एक बटे पाँच हुआ, यस जी। तो अगर मैं लेंथ को ट्वेंटी परसेंट बढ़ाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं ओरिजिनल और फाइनल का रेशियो निकाल सकता हूँ, बिल्कुल निकाल सकता हूँ। ये अगर ट्वेंटी परसेंट का मतलब एक बटे पाँच होता है तो ओरिजिनल अगर पाँच है तो फाइनल कितना होगा, छः होगा, सिंपल। कि अगर ओरिजिनल पाँच है, मैंने बताया था लास्ट क्लास में कि अगर इंक्रीमेंट हो तो ऐड कर दो, डिक्रीमेंट हो तो माइनस कर दो। इसने क्या दिया, twenty percent in excess and the other ten percent in deficit. अगर मैं नेक्स्ट को लेता हूँ ब्रेड्थ और इसको मैं करता हूँ टेन परसेंट कम, तो यहाँ पे टेन परसेंट का मतलब क्या है, मेरे पास एक बटा दस आया, तो इसका मतलब जो दस था वो कितना हो गया, नाइन हो गया, यानी जो वैल्यू मेरे पास पचास थी वो कितनी हो चुकी है, वो फिफ्टी फोर हो चुकी है। ये बताओ, अब आपने कुछ नहीं करना। देखो एक्चुअली ये क्या है, दस और पचास क्या है, मेरे पास एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। अगर लेंथ पहले पाँच थी अब कितनी होगी छः, ब्रेड्थ दस थी अब नौ होगी, इसका मतलब इनिशियल एरिया कितना होगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, दस गुना पाँच पचास, और फाइनल एरिया कितना होगा, छः गुना नौ कितना हुआ, फिफ्टी फोर। तो ये एक चीज है जो आपने समझ के चलनी है। तो इसका मतलब एरिया इनिशियल और एरिया फाइनल, ये पचास है और ये चौवन है, यानी कितना हुआ भाई, चार का इंक्रीमेंट आ गया कितने में, पचास पे गुना सौ परसेंट, पचास दो तो कितना होगा, आठ परसेंट आंसर आ गया। बट जब डायरेक्ट मुझे एंट्री दिख रही है डाटा की तो इसको क्या करो, दो से मल्टीप्लाई कर दो, सौ आ गया। इसको अगर दो से करोगे, इसको भी दो से कर दो, चौवन गुना दो कितना हुआ, एक सौ आठ हो गया। समझ आ गई बात। तो ये क्या हो गया मेरे पास, एक सौ आठ हो गया। जो वैल्यू सौ थी मेरे पास क्या हो चुकी है, एक सौ आठ हो चुकी है। क्लियर। तो ये आपने अब देखना है। तो यहाँ से भी आठ परसेंट दिख रहा है, तो हर बार ये करने की जरूरत नहीं है, अगर डायरेक्ट दिखे तो आप कर सकते हैं। आंसर इज ऑप्शन नंबर है eight percent excess. Clear. So do like share subscribe, और कोई डाउट हो तो इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, nine five one triple seven one six five one. Call कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी आप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टूडेंट, चलिए, in an election only two candidate contested. अब देखो ये इलेक्शन वाले क्वेश्चन है मेरे, इसका एक मॉडरेटेड क्वेश्चन भी कराऊँगा, इसका एक नॉर्मल क्वेश्चन भी कराऊँगा, ठीक है। अब candidate secure 70% of valid votes. देखो एक बात याद रखना, जब भी आप इस तरह के क्वेश्चन करो, स्पेशली इस वोटिंग वाले, आपके टोटल वोट्स क्या होंगे, आपके टोटल वोट्स क्या होंगे, मेरे पास होंगे valid votes plus invalid votes, ठीक है, valid votes plus invalid votes, clear. अब मेरे को क्या दिया, मैंने माना भाई 100% मेरे पास वोट्स हैं, क्लियर। अब candidate secure 70% of valid votes, अगर मेरे पास देखो इनवैलिड वोट्स नहीं दिए तो टोटल वोट्स, टोटल वोट्स को मैं क्या मानूँगा, मेरे वैलिड वोट्स। तो इसमें क्या है मेरे पास, कैंडिडेट सिक्योर, एक मेरे पास विनर है और एक मेरे पास लूजर है। डेफिनेटली जिसके 50% से ज्यादा है उसके मेरे पास, डेफिनेटली जिसके 50% से ज्यादा वोट्स हैं, जब सबने वोट किया है तो वही विनर होगा। तो एक को मिले 70% वोट और दूसरे को मिले हो मेरे पास 30% वोट। ये बताइए, समझ आई बात? ठीक है, समझो इस क्वेश्चन को, ये थोड़ा सा हटके है। क्या बोला है, and one by a majority of 172 votes. इसका मतलब विनर माइनस लूजर का जो डिफरेंस है ना वो कितना है, 172 वोट्स। तो इतना है, यस बिल्कुल है। इसका मतलब 70% या 30% दोनों का डिफरेंस कितना हुआ, 40% of total votes is equal to 172 दिए मुझे। मुझे 100% निकालना है, दो चीजें कर सकते हो आप, या तो आप ऐसे कर लो, इसको दस, चार से डिवाइड कर दो, 10% of total votes is how much, इसको भी 4 से डिवाइड कर दो, कितना आ गया आपके पास, चार तो के सोलह, चार तीन बारह, तो फिर इसको 10 से डिवाइड कर दो, यानी 100% of total votes is how much, इसको भी 10 से कर दो, answer is 430, option number D is the right answer. Clear? तो do like share subscribe, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, इसका, इस क्वेश्चन का यूज हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्लियर? जल्दी से नोट करें क्योंकि वो क्वेश्चन काफी मॉडरेटेड सा क्वेश्चन है और काफी बहुत अच्छा डाटा उसमें दिया हुआ है। क्लियर? चलिए चलिए next is in an election between two candidates K and L, the number of valid votes received by K exceeds those received by L by 15%। मतलब K और L के बीच का जो डिफरेंस है ना 15% है, बेसिकली मुझे ये दिया हुआ है। क्लियर?
L by 15% of total number of votes polled. If 20% of votes polled were invalid and a total of 8720 votes were polled, then how many valid votes did L get? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, करते हैं। देखो टोटल नंबर ऑफ वोट्स कितने मेरे पास, मैंने माना फिर 100%। अच्छा, सबसे पहले मेरा स्टेप होगा इनवैलिड वोट्स हटाओ। इनवैलिड वोट्स कितने मेरे पास, 15% total number valid votes polled, 20% votes were invalid, 20% invalid हो गए, तो ये कितना हो गया मेरे पास, 80% ऑफ टोटल वोट्स हो गया। अच्छा, अब मुझे क्या बोला जा रहा है कि दोनों का जो डिफरेंस है ना स्टूडेंट्स, वो कितना है मेरे पास, 15%। देखो इसका 15% माइनस, इसका इसमें से 15% कैसे निकालना है, 80%, इसका पहले हाफ कर दो, 40 हो गया, यानी एक के पास 40 दूसरे के पास 40। अब 15 को 2 में डिवाइड कर दो, 7.5, एक में प्लस 7.5 कर दो, 7.5, यानी 47.5, ये कितना हो गया 47.5, और दूसरा कितना होगा माइनस करो 32.5। क्लियर, ये 47.5 और 32.5, तो के को मिले होंगे इतने, के एक सीट्स, और एल को मिले होंगे इतने। ये चीज़ आपको समझनी थी, यही एक चीज़ थी जो डिफ्रेंशिएट कर रही थी दोनों को, ठीक है। उसने क्या बोला, 15% of total number of votes. अगर वो 80 का कहता जब मैं लग देता कि 15% का डिफरेंस है बेसिकली दोनों में। क्लियर। अब मुझे क्या दिया है, अब मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है। अब मुझे 100 की वैल्यू दी है, 100 की वैल्यू कितनी दी है, 8720। अगर 100% की वैल्यू मुझे इतनी दी है तो स्टूडेंट 10% की वैल्यू कितनी है मेरे पास, 872। अब देखो मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है, मुझे 32.5 की निकालनी है, 30% की वैल्यू निकालनी है, प्लस दस बटे चार परसेंट है ये। सोच के देखो ये एक्चुअली में ऐसा ही है, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दो, इसको भी 3 से करो, आठ थे चौबीस सौ, सात इक्कीस दो सौ दस और तीन दूनी छः, छः एक कितना हो गए 2616, ठीक है। और इसको 4 से डिवाइड कर दो, इसको 4 से डिवाइड कर दो, कितना आ गया 218, 34 दिख रहा है कहीं, 34, 28 34। तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, कैलकुलेशन से कैलकुलेशन ढूंढ ली मैंने, ऐसे ही आपने करना है। जल्दी से नोट कर लीजिए, अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। 2834 is the right answer. तो सारे के सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए। फिलहाल आप क्या कीजिए, Whatsapp Group को ज्वाइन कर लो, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। क्लियर। चलिए जी, A girl want to read a complete book. She read 2 by 5 of the book on day 1, 34% on the second day, and remaining pages in the next 2 days. On those 2 days, she read equal number of pages. If she read 52 pages on last day, then find out total number of pages that the book contain. That the book contain. बताओ मुझे क्या आंसर होगा इसका। देखो सबसे पहली बात 100% है। अब आपको पता होना चाहिए डायरेक्टली कि टू बाई फाइव किसकी वैल्यू होती है, 40% की। मतलब अगर मैं डे वन की बात करूं 40% है, डे वन पे 40% है। अच्छा उसके बाद क्या दिया मुझे, उसके बाद क्या दिया मुझे, क्या डे टू? अगर मैं डे टू की बात करता हूं स्टूडेंट्स, अगर मैं डे टू की बात करता हूं कितना 34% है, तो कितना हो गया, दो दिन में क्या 74% हो गया, दो दिन में 74% हो गया। अच्छा ऑन अब मेरे पास कितना बचा, अगर मैं डे थ्री और डे फोर की बात करूं, इन टोटल इनके लिए कितना बचा मेरे पास, 26% बचा। अगर इनके लिए 26% बचा है तो ये कितना हुआ 13%, और ये भी कितना हुआ मेरे पास 13%। दैट्स इट। इसने बोला कि अगले दिन क्या कर रहा है वो इक्वल नंबर ऑफ पेजेस पढ़ रहा है, ठीक है। अब वो क्या करे, if she read 52 pages on the last day, यानी 13% की वैल्यू कितनी है मेरे पास, 52, एक परसेंट की वैल्यू क्या मेरे पास 4 होगी। अगर 1% की वैल्यू मेरे पास 4 है तो मुझे क्या बोल रहा है वो, find out total number of pages. Total number of pages कितने हैं, 100 गुना 4 कितना हो गया आपके पास, 400 pages. Option number A is the right answer. Clear? Option number A मेरे पास बिल्कुल सही आंसर है। नोट कीजिए फटाफट इसको जरा, ठीक है। अब हम चलेंगे बहुत अच्छे से क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि उसमें कैलकुलेशन ही कैलकुलेशन और कुछ नहीं है क्वेश्चन में, बट आपको समझना पड़ेगा कैसे इस तरह की कैलकुलेशन को आपको डील करना है। क्लियर? <coughs> चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन भी होगा आज की क्लास का। चलिए देखो दिखने में कितना छोटा सा क्वेश्चन लग रहा है। In an election between two candidates, 70% of voters cast their vote, out of which 2% of votes were in, declared invalid. A candidate got 7203 votes, which are 60% of total valid votes. Find the number of votes enrolled in that election. In that election. देखो बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। देखो मेरे पास क्या है, टोटल 100% वोट्स है, इसको 100% ऑफ के ले लो।
इसको क्या ले लो? हंड्रेड परसेंट ऑफ़ के ले लो। क्यों? बताता हूँ अभी। ठीक है, in election between two candidate seventy percent of voter cast their vote, out of which two percent of vote were declare invalid. क्योंकि आपके लिए टू परसेंट तो निकाल लोगे बट फर्दर आप कैलकुलेशन नहीं कर पाओगे। ठीक है, ये कितना हो गया? टू परसेंट ऑफ़ के निकाल लिया आपने, गया, यानी रिमेनिंग कितना बचा आपके पास? नाइनटी एट परसेंट ऑफ़ के बचा। ठीक है, A candidate got 7203 votes which were 60% of total valid votes. यानी अब मुझे क्या बोला जा रहा है, ये वैलिड वोट्स आ गए मेरे पास कि एक व्यक्ति को जो विनर है या लूजर जो भी है उसको कितने वोट मिले हैं, इसका 60% है ना, 60% ऑफ 98% ऑफ के। मेरे अकॉर्डिंगली जो मैंने इक्वेशन बनाई उसके अकॉर्डिंगली क्या इतने नंबर ऑफ वोट्स मिल रहे हैं? Yes, isn't it? But according to question क्या बोला गया, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वो क्या बोल रहा है आपके पास, two percent, two candidate seventy percent of voter cast their votes. Okay, एक मिनट, सॉरी, इससे पहले वो भी आएगा, सेवेंटी परसेंट भी आएगा, ये ये चीज रहेगी यहाँ पे। ये वैलिड वोट्स हो गए। अच्छा, seventy percent in election, seventy percent of votes were cast their votes out of two percent. Okay, two percent invalid. यहाँ पे क्या हुआ, सेवेंटी परसेंट ने कास्ट किए, थोड़ा सा डेटा ऊपर नीचे हो गया, देखो सॉरी, देखो एक्चुअली यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बात बन रही है कि आपके पास क्या हुआ है, क्वेश्चन ये बोला ये वाले डाटा रह गया थोड़ा सा, उसने बोला भाई थर्टी परसेंट ने वोट ही नहीं किया, हटा दो, सेवेंटी परसेंट बचा, सेवेंटी परसेंट ऑफ आपके पास total votes, clear, seventy percent of K. इसमें क्या हुआ, आप टू परसेंट क्या है, टू परसेंट इनवैलिड होगी, ठीक है। अब मेरे को क्या बोला गया है कि ये कितना बचा मेरे पास, ninety eight percent of seventy percent of K, ये एक्चुअली में एक्चुअल आएगी, ठीक है। मैं वो सेवेंटी परसेंट वाला डाटा मैंने नहीं लिया था पहले, अब मैंने वो ले लिया, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है कि आपके पास क्या बचा, ninety eight percent of seventy percent of K, इतना है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, एक को इसका भी साठ परसेंट मिला है कि यानी कितना मिला, sixty percent of ninety eight percent of seventy percent of K, और इसकी वैल्यू कितनी दी है स्टूडेंट्स मुझे, सेवन टू जीरो थ्री। मुझे बेसिकली ये वैल्यू दी है, बस मुझे के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, वो आप फाइंड आउट कर लेंगे अभी। ठीक कैसे, Sixty by hundred into of ninety eight by hundred into of seventy by hundred of K is equal to seven two zero three. ये हो गया। अच्छा देखिए सबसे पहले क्या करूँ, ये जीरो से जीरो और जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया। अब जरा कटिंग कर लेते हैं। देखो सात सात दस सत्तर तीन, वन जीरो टू नाइन आ गया, ठीक है। दो सौ तीन ट्वेंटी नाइन टाइम जाएगा, twenty nine two seven is two zero three. अच्छा अगर मैं इसे सात से काटता हूँ फोर्टीन पे गया, ये कितने पे जाएगा, सात एकम सात, तीन दो सात चौके अट्ठाईस और सत्तर सत्तर उनचास, वन फोर्टी सेवन टाइम्स गया। सात दूनी चौदह और ये कितने पे गया, ट्वेंटी वन पे गया, ठीक है। अच्छा ये मेरे पास क्या बचा, तीन दूनी छः, तीन सत्ता इक्कीस, तो ये क्या बचा, दो पचास दो पचास, तो पचास गुना पचास के पचास है, पचास गुना पच्चीस सौ, पच्चीस सौ गुना सात कितना हुआ, पच्चीस गुना सात होता वन सेवन फाइव, तो answer is one seven five double zero, option number B is the correct answer. तो कैलकुलेशन थी वो पहले मैंने ये वाला डाटा नहीं लिया था, ठीक है, इस वजह से थोड़ा सा देख लेना, क्लियर, बट बाद में मैंने इसको करेक्ट कर दिया, क्लियर। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर था मेरे पास इस प्रश्न का, clear. So please do like share subscribe the channel as well as the video. चलिए फिर मैं आपको बता दूं कि टारगेट सीसेट 2025 जैसे 2024 में बहुत अच्छा परफॉर्म किया हमारे यहाँ के स्टूडेंट्स ने, सौ एक सौ बीस नंबर बन रहे हैं सबके, ठीक है। इसी तरीके से हम कंप्लीट क्वांट करेंगे, कंप्लीट लॉजिकल reasoning करेंगे और complete English combination till exam. कब तक करेंगे, टिल एग्जाम करेंगे। कैसे, विद एडवांस मॉडरेटेड मेथड्स के थ्रू, क्लियर। मोर इन्फो आप कॉल कर सकते हैं nine five one triple seven one six five one, आप इस नंबर पे स्टूडेंट्स कॉल भी कर सकते हैं, आप इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। और अगर आप ब्रांच सेंटर विजिट करना चाहें चंडीगढ़, तो plot number seven ground floor Punjab Kesari building sector twenty five Chandigarh में आप विजिट कर सकते हैं। अगर मोहाली आना चाहें तो plot number C one twenty six building number two fourth floor phase eight industrial area Mohali में आप विजिट कर सकते हैं, क्लियर। तो सारे के सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देंगे, प्लीज Whatsapp Group को जरूर ज्वाइन कर लीजिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। और for info, for more info you can call us at this number. So please like share and subscribe the channel as well as the video. Thank you.